Hello and welcome back everyone. This is Mohammad Shahbaz Alam. You are watching Ramadan Tutorial, your door to the future. West Bengal Board class 10 के लिए आज होने वाला है थर्मल एक्सपेंशन का टेस्ट। 20 क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूं इनमें से एक क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में जरूर आपको मिलने वाला है थर्मल एक्सपेंशन में से। तो थर्मल एक्सपेंशन के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है हमारे तरफ से एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट हमारा आज का स्टार्ट किया जाएगा। आज के इस टेस्ट में 20 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और 15 सेकंड का टाइमर। पिछले क्लास में वीडियो ने बच्चों में कमेंट किया था कि प्लीज सर टाइम थोड़ा बढ़ाइए, इसलिए 15 सेकंड्स का टाइमर दिया जा रहा है। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, हम लोग देखते हैं थर्मल एक्सपेंशन का टेस्ट। तो बच्चों ये है हमारा वेबसाइट का वो पेज जहां पर आप लोगों को टेस्ट देना है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, अगर आप बाद में टेस्ट देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, लेकिन अगर खुद को कंपेयर करना चाहते हैं दूसरों के साथ तो लाइव टेस्ट डेली अटेंड कीजिए रात के 9 बजे हमारे इस चैनल पर, जहां पर मैं आप लोगों को madhyamik के 23 के लिए प्रिपेयर करवा रहा हूं अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पर। नेक्स्ट ईयर के कैंडिडेट्स को अगर आप लोग लेट में देख रहे हैं, don't worry, आप लोगों के लिए भी बैच स्टार्ट किया जाएगा। कमेंट करके जरूर बताएं कि सर हमारा भी बैच स्टार्ट करें। तो आज के इस वीडियो में हम लोग थर्मल एक्सपेंशन के 20 क्वेश्चंस देखने वाले हैं 15 सेकंड के टाइमर के साथ। बच्चों ने कमेंट किया था सर थोड़ा क्वेश्चन धीरे बोलिएगा, कोशिश करूंगा जरूर धीरे बताऊं, एक्सप्लेन करता हुआ चलो। इस पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, दोबारा बताता हूं, जाके टेस्ट देने की कोशिश कर सकते हैं वहां अगर देना है तो। अब हम लोग कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो के साथ जहां पर आपको सारी चीजें पता चलेंगी। तो ये वो पेज है जहां पर देख सकते हैं थर्मल एक्सपेंशन का टेस्ट दिया गया है। मैं आप लोगों को इससे पहले कि कंटेंट स्टार्ट करूं इसके बारे में बता देना चाहूंगा। madhyamik physical science का ये जो Test Series है ये एक पेड Test Series है। बस 249 का चार्ज मैंने रखा हुआ है आप लोगों के 23 सेशन के लिए 50% के डिस्काउंट पर। इस टेस्ट को देने के बाद ये जो फिजिकल साइंस का आप टेस्ट दे रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ इसका करिकुलम। यहाँ पर आप यहाँ इसका करिकुलम देख सकते हैं। फिजिकल साइंस के हर एक चैप्टर जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है उसमें 49, 51, 36, 55, 70, 40, 51 लगभग 50 के आसपास के क्वेश्चन सभी में लिए गए हैं। और इन्हीं क्वेश्चंस में से जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उनको मैंने आप लोगों के पास यहाँ रखा हुआ है। ऑलरेडी 500 बच्चों ने एनरोल कर लिया है। ये नंबर्स डेली बढ़ते हुए जा रहे हैं, तो आप उम्मीद करता हूँ आप लोग भी जल्दी से एनरोल करेंगे इसे और इसे यूज करना स्टार्ट करेंगे। बस 249 का कोर्स है, मेरा स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन होगा कि आप लोग इसे जरूर परचेज करें। तो चलिए अब हम लोग बैक करते हैं अपने टेस्ट पर और हम लोग आज का अपना ये टेस्ट स्टार्ट करते हैं थर्मल एक्सपेंशन का। आप अगर इस वेब पेज पे आएंगे तो आप लोगों को बस यहाँ स्टार्ट क्विज पे क्लिक करना है, लेकिन आज मैं आप लोगों को यहीं से प्रैक्टिस करवाऊंगा। तो क्लिक करता हूँ start quiz. I hope everyone is ready, so let's start. So here comes our first question. आप अपने स्क्रीन पर अपना पहला क्वेश्चन देख सकते हैं। If the linear expansion coefficient of metal is A, then the area expansion, areal expansion यानी जिसे सुपरफिशियल एक्सपेंशन कहते हैं, coefficient will be 2 by A, 3 by 3A, 3A by 3 and C by 2. समझाता हूं, अगर रैखिक जो एक्सपेंशन है उसे हम लोग A से डिनोट करें तो उसका सुपरफिशियल एक्सपेंशन यानी उसका जो क्षेत्रीय प्रसार है उसे हम लोग क्या कहेंगे। चार ऑप्शन है, इसमें से एक, and your time starts now.
पंद्रह सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। क्वेश्चन को सोचिए, ठीक से एनालाइज कीजिए और उसके बाद इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिए। आज के इस क्लास में मैं 20 क्वेश्चन के साथ रेडी हूं। आप लोगों के पास पांच सेकंड का टाइमर है। काइंडली अपना क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट करें। टाइम ओवर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Next question, which is the best conductor of heat? Copper, iron, silver और गोल्ड। इनमें से कौन सा बेस्ट कंडक्टर है? बहुत इजी से क्वेश्चन है। पंद्रह सेकंड का टाइमर इसके लिए थोड़ा ज्यादा है, बट फिर भी मैं आप लोगों का टाइमर स्टार्ट करता हूं अब। इस पंद्रह सेकंड के अंदर में मुझे लगता है मल्टीपल बच्चे क्वेश्चन का आंसर देंगे। बिल्कुल सही आंसर्स आ रहे हैं और बहुत इजी क्वेश्चन था तो आप आसानी से सही आंसर दे सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और टाइम अप। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा third question, the value of thermal resistance is. ये जो हम लोग थर्मल रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करते हैं उसके लिए जो मैथमेटिकल फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं वो इन चारों में से कौन सा है? K into A by I, I divided by K, K into A, K into, actually ये आई नहीं, थर्मल रेजिस्टेंस के लिए आप इसे आई या एल जिस टर्म्स में कैलकुलेट करना चाहते हैं कर सकते हैं। चार ऑप्शन है। तो थर्मल रेजिस्टेंस में कौन सा न्यूमेरिकल फॉर्मूला इसमें काम आता है? Here is your time starts now. इस क्वेश्चन के लिए भी पंद्रह सेकंड का टाइम बहुत ज्यादा है। आई थिंक इजीली कोई भी इसे कम टाइम के अंदर में कंप्लीट कर सकता है। स्टिल मैंने पंद्रह सेकंड का टाइमर दिया है क्योंकि पिछले क्लास में बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर मुझे फिफ्टीन सेकंड से थोड़ा ज्यादा टाइम चाहिए। जो बच्चे प्रिपेयर्ड है उनके लिए इतना काफी है। टाइम ओवर। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The thermal conductivity is K E, then thermal resistance will be. तो okay, thermal resistance is not K E, K. Thermal resistance किससे डिनोट किया जा रहा है? It is K। तो थर्मल रेजिस्टेंस क्या होगा? ठीक है, थर्मल कंडक्टिविटी अगर के है तो थर्मल रेजिस्टेंस क्या होगा? आपका क्वेश्चन का टाइम स्टार्ट होता है अब। इस क्वेश्चन के लिए भी 15 सेकंड्स बहुत ज्यादा टाइम है। आई थिंक बहुत सारे बच्चे इसे आसानी से कर लेंगे। जो लोग हिंदी में इसे जानना चाहते हैं कि उसमें अगर चालकता किसी का के है तो उसमें प्रतिरोध क्या होगा, यह आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। Time over. चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर यह रहा। How many types of diffusion coefficient are there? One, two, three या फोर। डिफ्यूजन कोफिशिएंट्स कितने प्रकार के होते हैं, यह है question. Your time starts now. Diffusion coefficients को हिंदी में क्या कहते हैं ये मुझे भी बताना थोड़ा मुश्किल होगा, इसीलिए मैं इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को हिंदी में नहीं बता पा रहा हूँ। इस क्वेश्चन को ट्रांसलेटेड वर्जन हिंदी में नहीं बता पा रहा हूँ। कोएफिशिएंट याद रखिए, जिसे प्रसार गुणांक कहते हैं वो कोएफिशिएंट हुआ गुणांक है।
क्लियर है? टाइम ओवर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, nights are often warm than when the sky is cloudy because clouds one do not absorb heat, do not radiate heat, it has a low thermal conductivity, it has high thermal conductivity. चार ऑप्शन है। रात के टाइम पे जो मौसम होता है वो वार्म होता है, गर्म होता है, क्योंकि स्काई में अगर क्लाउड रहे, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो हीट को एब्जॉर्ब नहीं करते या हीट को रेडिएट नहीं करते, या उनकी थर्मल कंडक्टिविटी लो होती है। फोर्थ ऑप्शन है थर्मल कंडक्टिविटी हाई होती है। Your time starts now. 15 सेकंड का टाइमर इस क्वेश्चन के लिए भी थोड़ा ज्यादा है, बट आई होप आप लोग आसानी से इस क्वेश्चन के अंदर में दे देंगे। 15 सेकंड का टाइम आप लोगों को दिया जा रहा है और टाइम ओवर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The capacity of a matter to transmit heat is called. किसी एक मैटर, किसी एक पदार्थ की किसी हीट को ट्रांसमिट यानी पास करने की जो कैपेसिटी, जो उसकी चालक, जो प्रॉपर्टी है, उसे क्या कहते हैं? Electric flow, thermal conductivity, coefficient of thermal conductivity या कोई भी नहीं। Your time starts now. बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, थर्मल कंडक्टिविटी के बारे से रिलेटेड क्वेश्चन है। आई होप बहुत सारे बच्चे इसका आंसर देना स्टार्ट कर चुके हैं, करेक्ट आंसर्स आ रहे हैं। Well done everyone. And here time over. Moving to the next question, which is the best conductor of heat? Copper, iron, silver, gold. ये क्वेश्चन हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है, किसी वजह से ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, मैं इसे बात देता हूं। Next question, what is the SI unit of coefficient of volume expansion? Volume expansion का जो कोफिशिएंट है उसका एसआई यूनिट क्या है? चार ऑप्शन है आपके पास स्क्रीन पर and your time starts now. I hope मुझे पता है बच्चे जानते हैं वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन को हिंदी में गुणा आयतनीय प्रसार कहते हैं, उसका एसआई यूनिट, आयतनीय प्रसार गुणांक का एसआई यूनिट क्या है? And your time is over now. Getting to the next question, thermal conductivity of silver in system is, okay, SGS system होना चाहिए, ये किसी वजह से ओ प्रिंट हो गया है, ये जी होगा। थर्मल कंडक्टिविटी ऑफ सिल्वर यानी सिल्वर की जो थर्मल कंडक्टिविटी है वो कितनी होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको एक आंसर चूज करना है। Your time starts now. 15 second के टाइमर में के अंदर आप आसानी से आंसर दे सकते हैं। देखते हैं कितना टाइम आपको लगता है।
And time over. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The symbol for the coefficient of cubical expansion is. Cubical expansion के लिए जो सिंबल इस्तेमाल किया जाता है वो कौन सा है? अल्फा, बीटा, गामा या तीनों के तीनों ही इस्तेमाल होते हैं। And your time starts now. 15 second इस क्वेश्चन के लिए बहुत ज्यादा है, मुझे नहीं लगता है किसी भी बच्चे को टाइम लगेगा। जैसे कि बच्चे आंसर दे रहे हैं, बहुत करेक्ट आंसर्स आ रहे हैं, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा है, the linear expansion coefficient of iron is 1.2 into 10 to the power minus 5 per degree centigrade. Then the volumetric expansion of the iron will be. अगर लीनियर एक्सपेंशन रेखीय प्रसार इतना है तो आयतनीय प्रसार कितना होगा, यह है क्वेश्चन। चलिए टाइम स्टार्ट होता है अब। अगर आप बारीकी से इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे, सारी चीजें बता दी गई हैं, आपको बस थोड़ा सा ध्यान देना है, आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। 3 सेकेंड टाइम है एंड टाइम ओवर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, real and apparent volume expansion of a liquid are gamma R and gamma A. मतलब रियल को गामा आर से और एपरेंट को गामा ए से दिखाया जा रहा है, तो इन चारों में से कौन सा सत्य है? क्वेश्चन बोला जा रहा है कि अगर वास्तविक प्रसार और आ, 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 एक आभासी प्रसार किसी एक लिक्विड का गामा आर और गामा ए है, रियल मतलब वास्तविक प्रसार और आभासी प्रसार गामा ए, उस कंडीशन में इन चारों में से कौन सा शर्त सही है, चारों में से कौन सा इक्वेशन सही है, आपको चूज करना है। And your time starts now. याद रखिएगा इसमें जो y लिखा गया है वो गामा के सिंबल को रिप्रेजेंट कर रहा है, सफिक्स में g लिखना यानी कि एक्सपेंशन ऑफ ग्लास की बात की जा रही है, ध्यान रखिएगा। आई होप कि आप इसका आंसर दे सकते हैं। And your time is close to get over and it's over. Moving to the next question, which one shows exceptional type expansion against heat? Okay, exceptional type of expansion किस में दिखता है इन चारों लिक्विड्स में? मरकरी, कॉपर, वाटर और मिल्क। मतलब इसमें से कोई है जिसका जो एक्सपेंशन है, थर्मल एक्सपेंशन है, वो बाकियों से अलग है, एक्सेप्शनल है, ठीक है। यानी योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं आसानी से, बट उसका इस एक्सेप्शनल टाइप ऑफ एक्सपेंशन का एक नाम है, उम्मीद करते हैं बच्चे उस नाम को भी लिखना स्टार्ट करेंगे, तो प्लीज नाम लिखना स्टार्ट करें जिनको नाम पता है इस एक्सेप्शनल टाइप का नाम क्या है। And your time is over for this question. Moving ahead toward the next question, the next question is here. The linear expansion of a metal metallic rod is proportional to, रेखीय प्रसार जो है किसी एक मेटलिक रॉड का वो किसके अनुपाती है? Initial length, rise in temperature, both A and B या इनमें से कोई भी नहीं। And your time starts now.
Starting के कुछ क्वेश्चंस में मैंने आप लोगों को, अ, थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम दिया था, वहां पर मैंने नोटिस किया कि कुछ ग्लिचेस थे क्वेश्चन में, बट उम्मीद करते हैं अब वो ग्लिचेस ओवर हो चुके हैं। कुछ क्वेश्चंस में कुछ ग्रामेटिकल एरर्स रह जाते हैं। And your time is over for this question. चलिए मैं आगे बढ़ता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। If an iron ball is heated then the percentage increase which will be more. ठीक है, अगर एक आयरन के बॉल को बढ़ाया, हीट किया जाए तो जो परसेंटेज इंक्रीमेंट होगा कौन सा सबसे ज्यादा होगा? उसके डायमीटर में होगा या उसके सरफेस एरिया में होगा या वॉल्यूम में होगा या डेंसिटी में होगा? इन चारों में से वो कौन सी चीज है जिसमें सबसे ज्यादा बढ़ोतरी होगी? Your time starts now. 10 second का टाइम दिया गया है, 15 सेकंड के टाइमिंग में बचा हुआ है लास्ट 5 सेकंड और टाइम है लगभग खत्म होने वाला। Over. Moving to the next question. On heating uniformly copper expands more than iron. Okay, more than iron, less, more, same, none of these. Uh, okay, यहाँ पर आई थिंक क्वेश्चन में एक एरर है, मैं क्लियर कर देता हूं। जब आप हीट करेंगे यूनिफॉर्मली कॉपर को तो वो आयरन के रिस्पेक्ट में, आयरन के रिस्पेक्ट में ज्यादा, कम, सेम या कोई भी नहीं पॉसिबल है। हीट होगा ये आपसे पूछा जा रहा है, एक्सपेंशन होगा ये आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पर ये जो मोर वर्ड है इसको इग्नोर कीजिएगा, पूछ रहा है किसमें ज्यादा होगा ये आपसे क्वेश्चन है, कॉपर और आयरन में से। तो कॉपर आयरन के मुकाबले लेस, मोर, सेम या, अ, नन ऑफ दीज होगा। आप आंसर कीजिए and your time starts now. I hope आप कंफ्यूज नहीं है क्वेश्चन के साथ। कॉपर और आयरन में, कॉपर जो है वो आयरन के मुकाबले लेस होगा, मोर होगा, ये क्वेश्चन है। And your time is over for this question. Now moving towards the next question. SI unit of thermal conductivity is, चार ऑप्शन दिए गए हैं। थर्मल कंडक्टिविटी यानी उसमें चालकता की एसआई इकाई क्या है? This is your question. जो बच्चे मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर आप क्वेश्चंस को हिंदी में भी दे, आप समझिए टाइप करना दोनों को बहुत मुश्किल है, दोनों को टाइप करने में मेरा जितना वक्त जाएगा उसमें मैं आप लोगों के लिए टेस्ट रेडी नहीं कर पाऊंगा। Time is over for this question. Moving on towards the next question. We are close to the end of the series test for today. तो चलिए देखते हैं। On what does the magnitude of heat passing through a wall not depend? Uh, कौन सा फैक्टर है जिस पर डिपेंड नहीं करता है वॉल से? ओके, uh, बता देता हूं हिंदी में, वो कौन सा फैक्टर है जिस पर हीट पास करना डिपेंड नहीं करता है? थिकनेस, मतलब वॉल के केस में थिकनेस, उसका area, nature of the material और एवरेज टेम्परेचर, वो कौन सा फैक्टर है जिस पर यह डिपेंड नहीं करता है? Your time starts now.
पंद्रह सेकंड के इस टाइम पीरियड के अंदर में आप लोगों को इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर खोज के बताना है। कमेंट करना स्टार्ट कर चुके हैं बच्चे, बहुत सारे कमेंट सही आ रहे हैं, बट मुझे दिख रहा है कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो एक आंसर को ही देखते ही उसी को रिपीट कर रहे हैं। प्लीज मेजोरिटी के फ्लो के साथ ना जाएं, अपने कंसेप्ट को जानें। अगर आपको लगता है कि आपको इसका आंसर पता है तो उसे चूज करें। ऐसा मत कीजिए कि आपको लग रहा है कि ये आंसर वो दे रहा है इसलिए ये सही है और उसे एक्सेप्ट कर लेना है। आगे बढ़ते हैं अपने आखिरी क्वेश्चन के साथ। The coefficient of volume expansion is less than the coefficient of linear expansion, twice the coefficient of linear expansion, equal three times. क्या कह रहा है? वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन जो है वो कैसा है? लीनियर एक्सपेंशन के साथ बोल रहा है कि उससे कम होता है, या लीनियर एक्सपेंशन यानी रेखीय प्रसार के साथ ट्वाइस होता है, या लीनियर एक्सपेंशन के साथ बराबर होता है, या लीनियर एक्सपेंशन का तीन गुना होता है। तो रेखीय आयतनीय प्रसार रेखीय प्रसार के लिए पूछा गया है। चार ऑप्शंस है, कोई एक सही है and your time starts now. तो हम लोगों ने आज का ये टेस्ट कंप्लीट कर लिया है। आप इसका फाइनल आंसर दें और अगले पांच सेकंड के अंदर आपका टाइम खत्म होने वाला है और टाइम ओवर। आज के 20 क्वेश्चंस हम लोगों ने प्रैक्टिस कर लिए हैं। इस वीडियो के साथ मैं आप लोगों को बताऊं, जैसा कि आप लोगों ने पिछले क्लास में भी देखा था कि अगर आप हमारे वेबसाइट के थ्रू इसे दे रहे हैं तो सबमिट क्विज पे क्लिक करने पर आपको पॉपअप दिखाएगा, उसे ओके करने के बाद आपको टेस्ट का रिजल्ट भी बता देगा इमीडिएटली। आप सो आंसर करके आंसर देख सकते हैं, रीटेक क्विज करके रीटेक कर सकते हैं, जिससे आपको सारी चीजें पता चल जाए टेस्ट के बारे में। अगर आप रीटेक करेंगे क्विज तो रीटेक वाला पेज खुलेगा, सो आंसर करेंगे तो हर एक क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपको सिस्टम शो करना स्टार्ट कर देगा। एक चीज यहाँ बताना चाहूंगा, मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में अपने पेड कोर्स के बारे में बताया था। इस पेड कोर्स को आप लेना चाहते हैं या नहीं ये तो आपकी चॉइस है, बट मेरा रिकमेंडेशन होगा कि जरूर आप परचेस करें, क्योंकि ये आपको जितने भी क्वेश्चंस मैंने यहाँ दिए, आपको जैसे दिखा था कि इस, इस वाले सेक्शन में हमारे पास 35 क्वेश्चंस है, उसमें से 20 क्वेश्चंस आपने प्रैक्टिस किए, 15 क्वेश्चंस अभी भी इसमें है जो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, बाकी में तो सब 50 करके क्वेश्चंस है। तो आप एक बार सोचिए खुद के लिए कि अगर आप अपने टेस्ट को, प्रिपरेशन को अच्छा करना चाहते हैं तो आपको ये क्वेश्चंस हेल्प कर रहे हैं या नहीं। अगर हेल्प कर रहे हैं तो बिल्कुल चाहिए कि आप लोग इसे परचेस करें हमारे इस पेड कोर्स को, ताकि ये आपको और हेल्प कर पाए अपने madhyamik preparation में। आज का क्लास इतना दूर रहेगा। हम लोगों ने फिजिकल साइंस के इस चैप्टर का टेस्ट भी देख लिया है। कल मिलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर लाइट के टेस्ट के साथ। तो आज का वीडियो इतना दूर, मिलता है अगले वीडियो में। Till then do take care everyone.